दोस्तो आईपील तो खतम हो चुका है अभी हमारा जो है और आपका जो है सारा फोकस, सारा ध्यान जो है वर्ल्ड कप 2019 में होना चाहिए और वहीं सो जो है एक बहुती बड़ी खबर, खुस खबर और एक छोटी सी बुरी खबर निकल के आ रही है वर्ल्ड कप 2019 से तो क्या है पूरी खबर आपको जो है इस वीडियो मालूम पढ़ जाएगी तो एक लाइक कर दिजे शेर कर दिजे आगे जो है वर्ल्ड कप की खबर इसे पाने के लिए जरूर याद से सब्सक्राइब भी कर लिजे दोस्तो हम सभी को पता है कगीसो रबाडा डेल स्टेन और लूंगी एंगेडी जो की साथ अफरिका के पेस अटैक के बहुती बड़े खिलाडी है लेकिन हम सभी को पता है ये तिनों खिलाडी जो है फिलाल इंजरी से जूज रहे है आईवियल में जो है कगीसो रबाडा डेली की टीम से चोटिल हो गए थे उनको बैक स्टिफ्नेस हो गया था वहीं जो है डेल स्टेन आरिसियशेलिकी से खेलते हुए भी इंजरी का कंसन हुआ था मैं बात करते हैं लूंगी एंगेडी की तो लूंगी एंगेडी जो है अफवरीका की टेम के तरफ से खेलते हुए चोटिल हो चुके थे लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो है सबसे बड़ा सवाल यह कि आखिरकार यह तीनों खिलाडी वर्ल्ड कप से पहले फिट हुए कि नहीं तो यहाँ पे जो है सवतफ फिरका के जो कोच है उन्होंने बयान दिया है और यह बात साफ कर दी है कि कगीसो रबाडा जो है वो वर्ल् दुसरी ओर बात करें डेल स्टेन और लुंगी एंगेडी की तो उनको लेके जो है कोच ने कहा है कि यह जो है दोनों खिलाडी अभी फिट नहीं हुए है इनको जो है खेलने को लेके अभी भी सस्पेंस बना हुए है यहाँ पर जो है थोड़े से कम चांस है कि यह दोनों पहले मैच में खेलते हुए दिखाई दे क्योंकि उनकी जो इंजरी है थोड़ी सी गंभीर है as compared to कगी सो रबाड़ा तो देखते हैं अगर डेल स्टेन और लुंगी अंगिडी पहला मुकाबला नहीं खेलते हैं तब जो अफ्रिका के टीम है उनको बहुत बड़ा जटका लग सकता है तो ये थी दो बड़ी खबर एक खबर कगी सो रबाड़ा फिट है और अपने पहले मैच में वर्ल्ल कप में खेलने के लिए तयार है वहीं दूसरी तरफ डेल स्टेन और लुंगी अंगिडी जो है अभी भी फिट नहीं है उनके उपर सस्पेंस बना हुआ है कि वो इंजरी से रिकवर कर रहे है आगे जो है कोई भी खबर आती है तो मैं जो है आप सभी को सबसे पहले बता दूंगा वीडियो पना के फिलाल कले इस वीडियो में इतना ही हसते रहिए मुश्कुराते रहिए और क्रिकेट खेलते रहिए